पलायन का मुख्य कारण। पहाड़ के कुछ गाँव ऐसे हैं जहाँ देखो कितने टेढ़े मेढ़े रास्ते, कितने भयंकर रास्ते हैं। अगर रास्ते में कोई चल रहा हो और कहीं पर चीता बैठा हुआ तो आदमी की जान ही ले लेगा। आदमी पे वो धावा बोल सकता है, क्योंकि पता ही नहीं चलेगा इतने जंगल में कहाँ कौन सा जानवर छिपा हुआ है। तो अगर ऐसी स्थिति रहेगी तो कौन रहेगा गाँव में? पलायन तो हो गई ही, क्योंकि सरकार इस पे कोई ठोस कदम उठाती नहीं है। अगर रास्ते ऐसे रहेंगे तो क्या स्थिति होगी? कहीं पुल नहीं बन रहे हैं। ये स्थिति रास्तों में देखो कितने पत्थर हैं यहाँ। किसी के छोटे बच्चे स्कूल जा सकते हैं? ये ये सुविधाएँ हैं। तो कैसे रहेंगे लोग गाँव में? सरकार बोलती है कि पलायन कर रहे हैं लोग, पलायन कर रहे हैं। कोई भी सुविधाएँ नहीं है, बच्चों की स्कूल की सुविधाएँ अच्छे ढंग की नहीं है, कोई हॉस्पिटल्स नहीं होते हैं। अगर बरसात के मौसम में जो छोटे बच्चे हैं वो कैसे स्कूल जाएँगे? बिल्कुल नहीं जा सकते। अगर महीने तक, एक महीने तक ऐसे बरसात रहे तो एक महीने तक बच्चों का स्कूल ठप, बिल्कुल कोई जा ही नहीं सकता। अरे बड़ों की भी दिक्कत हो जाती है तो बच्चे कैसे जाएँगे? बच्चे तो अभी छोटे हैं, कैसे जाएँगे? और गाँव में जीवन यापन करना तो बहुत मुश्किल है, वो गाँव के लोग ही जान सकते हैं किस स्थिति है। देखो ये रास्ते में ऐसे पानी पड़ा रहता है, क्या बच्चे कोई छोटे चले जाएँगे? या माँ बाप अगर कोई छोड़ने जाता है, फिर घर के बहुत सारे काम हो जाते हैं, ये हो जाते हैं, क्या करना है? इस स्थिति ही ऐसी स्थिति देखकर ये लोग पलायन कर रहे हैं। अब कोई भी चाहे छोटी मोटी नौकरी हो, कुछ हो, लोग अपना जीवन वैसे यापन कर लेते हैं, लेकिन ऐसी स्थिति रहने तो फिर वैसे ठीक है। तो अगर सरकार कुछ गाँव की तरफ़ ध्यान दे, वो देखें तो तब जाके कुछ ये रास्ते ये सुधरे, गाँव के लोग वहाँ टिके, कुछ रोज़गार हो, ना रोज़गार की व्यवस्था होती है। तो अब देखो आप, आपको लग रहा है कि कहीं का रास्ता होगा ये? ये ऐसा लग रहा है कि कोई जंगल में कहीं जा रहा है। ये तो डिस्कवरी वाली बात हो गई, जैसे डिस्कवरी में जाते हैं जंगल जंगल, तो वही वाली बात है। ये ऐसा पता ही नहीं चल रहा कि कहीं का रास्ता होगा। तो ये स्थिति है। अब देखो कैसे गुजारा करेंगे लोग। इसलिए सरकार को कुछ ठोस कदम उठा।